Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. So guys, आज के इस वीडियो में हम जिन टॉपिक पर बात करेंगे वो है periods aane ki sahi उम्र क्या है और periods आने के बाद में एक लड़की के शरीर में कौन-कौन से बदलाव आते हैं और पहली बार periods के समय किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, और साथ में ही हम ये भी बात करेंगे कि उस दौरान किन चीज़ों को खाना पीना चाहिए। तो हर लड़की को एक उम्र के बाद में periods आने शुरू हो जाते हैं और periods होने के बाद में हर लड़की के शरीर में कई तरह के बदलाव आते हैं। जिन लड़कियों को इस बारे में पहले से जानकारी नहीं होती है वो शरीर में आ रहे नए बदलावों से घबरा जाती हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि periods aane ki sahi उम्र क्या होती है और periods आने के बाद में एक लड़की के शरीर में कौन-कौन से बदलाव होते हैं और किन चीज़ों को उन्हें ध्यान में रखना चाहिए। तो वीडियो बहुत यूज़फुल है, पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इस यूज़फुल टॉपिक पर full detail. So let's get started. तो सबसे पहले मैं बात करूंगी periods की सही उम्र क्या है, यानी कि एक लड़की को फर्स्ट पीरियड है वो कब आता है। तो लड़कियों में नॉर्मली 10 साल से 14 साल की उम्र में periods हैं वो आने शुरू हो जाते हैं। तो अगर लड़की को 9 साल की एज में ही periods आने शुरू हो जाए या फिर देरी से periods आए तो इसका मतलब है कि आपके हार्मोन्स में कुछ कमी है, जिसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाकर अपना टेस्ट है वो ज़रूर करवाना चाहिए। Periods जल्दी शुरू होना या लेट आना, इसकी कई और वजह भी हो सकती है, इसलिए आप लोगों की कही सुनी बातों से ज़्यादा डॉक्टर के पास जाकर इसकी सही वजह ज़रूर जानें। तो अब मैं यहाँ पर बात करूँगी कि फर्स्ट पीरियड के दौरान एक लड़की के शरीर में कौन-कौन से चेंजेस आते हैं। तो periods आने के बाद में लड़की के शरीर में कई तरह के हार्मोन्स बदलाव लाते हैं। लड़की को periods आने के बाद उसके बालों की ग्रोथ पर असर दिखाई पड़ता है और कई बार लड़की के बाल है वो झड़ने लगते हैं और कई बार कुछ समय के लिए बालों की ग्रोथ है वो रुक जाती है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर लड़की के शरीर में ये बदलाव हो, हर किसी के हार्मोन्स के हिसाब से ही उनके शरीर में बदलाव आते हैं।
अगला जो चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है वो है ब्रेस्ट की शेप बननी शुरू हो जाती है। जब तक लड़कियों को periods आने शुरू नहीं होते तब तक उनका शरीर एक जैसा ही लगता है, लेकिन periods आने के बाद शरीर के कुछ हिस्सों में खास बदलाव आने लगता है। ये बदलाव हर लड़की के लिए ज़रूरी होते हैं, इसलिए इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। चौथा जो बदलाव आपको देखने को मिल सकता है वो है स्किन का ऑयली हो जाना। periods के दौरान या उससे पहले कई लड़कियों को पिंपल्स हो जाते हैं। ये भी हॉर्मोन्स में बदलाव की वजह से ही होते हैं। आपकी स्किन ऑयली हो जाती है, जिस वजह से periods के दौरान मुहासे होने का खतरा रहता है। तो पहली बार periods के समय लड़की को किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो लड़कियों को जब पहली बार periods होते हैं तो उन्हें कुछ खास बातों का ख्याल रखना चाहिए। साफ सफाई का ध्यान रखें, साफ सैनिटरी नैपकिन का इस्तेमाल करें, गंदे कपड़े ना पहने और periods के दौरान डेली नहाएं। इस दौरान इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है, इसलिए साफ सफाई का खास ख्याल रखें। अब हम बात करते हैं कि लड़कियों को periods के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो लड़कियां अक्सर ये ज़रूर जानना चाहती है कि periods के दौरान क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो आप सब कुछ खा सकते हैं, खाने पीने की चीज़ों का कोई परहेज़ नहीं है। जितना हो सके इस दौरान हेल्दी डाइट ज़रूर लें और जिन्हें वाटर रिटेंशन की दिक्कत है उन्हें इस दौरान चीनी, नमक, कॉफ़ी, चॉकलेट कम लेने चाहिए। ऐसा नहीं है कि खाए ही नहीं, अगर आपको ये दिक्कत रहती है तो आप इस दौरान इन चीज़ों का सेवन है वो कम कर सकते हैं। ज़्यादा मिर्ची मसाले वाला खाना या फिर तेल वाला खाना चाहे तो इस दौरान कम कर दें, खासकर तब जब आपकी स्किन है वो बहुत ज़्यादा अगर सेंसिटिव है, क्योंकि हो सकता है शरीर में आ रहे नए बदलाव से और मिर्ची की वजह से एलर्जी महसूस हो। सो गाइज़, ये था मेरा आज का वीडियो। मैं आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।